जय हिंद साथियों, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूं कि इस video में आपको समझने से ज़्यादा याद करना है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप आसानी से देख रहे हैं तो आपको आसानी से मिल रहा होगा कोशिका झिल्ली, यहाँ तक क्लियर। चलिए गाइस यहाँ पर आगे आप देखेंगे तो दिख रहा है कोशिका झिल्ली, जिसे इंग्लिश में कहते हैं cell membrane. ओके, यहाँ तक भी आपको क्लियर रहा होगा। और आगे बढ़ते हैं धीरे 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 यहाँ तक। गाइस यहाँ पर आप पहले नंबर में ध्यान दीजिएगा। तो गाइस पहले नंबर में आपको दिख रहा होगा, तो गाइस पहले नंबर में आपको दिख रहा होगा जंतु कोशिका का सबसे बाहर का आवरण कोशिका झिल्ली, प्लाज्मा झिल्ली, चयनात्मक पारगम्य झिल्ली कहते हैं। गाइस हमारा जो जंतु कोशिका, जंतु कोशिका क्या होता है, तो हम में जो कोशिका पाई जाएगी और आप में जो कोशिका पाई जाएगी ना, उसको हम जंतु कोशिका कहेंगे, ठीक है। तो जंतु कोशिका का सबसे बाहर का आवरण, आवरण कहने का मतलब बाहर का सबसे घेरा ही हमारा कहलाता है कोशिका झिल्ली, जिसे हम प्लाज्मा झिल्ली भी कहते हैं और गाइज चयनात्मक पारगम्य झिल्ली भी कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ख्याल रखना है। और इसके बाद मैंने आगे लिख रखा है इसके अंदर, जी हाँ, कोशिका झिल्ली के अंदर रिक्तिका, रसधानी, गोल्जिकाय, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, केंद्रिका, केंद्रक, कोशिका द्रव्य, माइटोकॉन्ड्रिया आदि होती हैं। हमारा जो कोशिका झिल्ली होता है ना, उसके अंदर ये सब उपस्थित होती हैं। एक तो रिक्तिका, रसधानी, गोल्जिकाय, अंतःप्रद्रव्यी जालिका और केंद्रिका, केंद्रक, कोशिका द्रव्य, माइटोकॉन्ड्रिया और आदि। ये सब हमारे कोशिका झिल्ली के अंदर उपस्थित होते हैं, ठीक है। जिस तरह हम घर में उपस्थित होते हैं, वो माँ, हम, बहन, भाई, उसी तरह कोशिका झिल्ली के अंदर ये सब उपस्थित होते हैं, ठीक है। और इसके बाद आगे मैंने लिखा है कि यह कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का बना होता है। जी हाँ, हमारा जो कोशिका झिल्ली होता है ना, वो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा का बना होता है। जिस तरह से घर हमारा ईंट, पत्थर, ईंट हो गया और सीमेंट, बालू से मिलकर बना होता है, उसी प्रकार हमारा जो कोशिका झिल्ली होता है वो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा का बना होता है, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और ध्यान दीजिएगा। इसके बाद आपको आसानी से दिख रहा होगा यह पतली एवं लचीली होती है। हमारा जो कोशिका झिल्ली होता है ये पतली एवं लचीली होती है, ठीक है, पूरा रबड़ की तरह होती है, ठीक है। ये जीवित होती है। जी हाँ, आपको याद रखना है कि हमारा जो कोशिका झिल्ली होता है ये जीवित होती है, इसलिए क्योंकि हमारे अंदर है तो समझिए कि यह जीवित ही है, इसलिए यह जीवित होती है और यह गोलाकार होता है। और इसके बाद है कि कोशिका झिल्ली को क्रेमर और नगेली, क्रेमर और नगेली दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने 1855 ईस्वी में कोशिका झिल्ली को कोशिका कला कहा और जीवद्रव्य कला कहा।
तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ तक की बात आपको क्लियर रहा कि नहीं रहा, उम्मीद है आपको क्लियर रहा होगा। और यहाँ पर अब इसके हम समझते हैं कार्य, ठीक है। तो यहाँ पर आप आसानी से देख पा रहे हैं कोशिका झिल्ली के कार्य, ठीक है, कोशिका झिल्ली का कार्य। तो मैंने यहाँ पर आसानी से लिख रखा है, देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कोशिका झिल्ली एक कोशिका को दूसरे कोशिका से अलग करती है। हमारा जो कोशिका झिल्ली होता है वो एक कोशिका को दूसरे कोशिका से अलग करती है, ठीक है। और इसके बाद हमारा अगला है कि यह कोशिका को एक निश्चित आकृति देती है, आकृति प्रदान करती है। जैसे हमारा कोशिका जो हमारा झिल्ली है, कोशिका हमारा कैसा होता है, गोल होता है, तो हमारा कोशिका झिल्ली होता है ये आकृति देता है, वो भी निश्चित, ठीक है। और इसके बाद है कि यह आंतरिक अंगों को सुरक्षा प्रदान करती है। मतलब ये कि उसके अंदर क्या-क्या थे, जैसे यहाँ पर मैंने अभी अभी आपको बताया रिक्तिका, रसधानी, गोल्जिकाय, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, केंद्रिका, केंद्रक, कोशिका द्रव्य, माइटोकॉन्ड्रिया आदि, ये सबको वो सुरक्षा रखता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि कोशिका झिल्ली के बारे में जो भी मैं बताया हूँ वो आपको क्लियर रहा होगा। अगर आपको यहाँ तक भी जानकारी में अगर कोई भी डाउट लगा हो तो नीचे ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि जब तक आप नहीं बताइएगा तब तक कुछ हो ही नहीं सकता। तो bye bye, take care, best of luck, बने रहिए और जुड़े रहिए।